रेलवे टिकेट बुक करने का बिजनिस सबसे पहले ओनलाइन टिकेट काटने के लिए आपको IRCTC की विबसाइट पर जाकर एजन्ट बनने के लिए अपलाई करना होगा उसके बाद आप एक authorized ticket booking agent बन जाएंगे फिर आप ticket booking कर सकते हैं टिकेट बुक करने पर IRCTC की ओर से agents को अच्छा खासा commission मिलता है कितना मिलता है commission? किसे में यात्रे के लिए non-AC coach का ticket बुक करने पर 20 रुपे प्रति टिकेट और AC class का ticket बुक करने पर 40 रुपे प्रति टिकेट का commission मिलता है इसके अलावा ticket की खीमत का 1% agent को ही दिया जाता है IRCTC का agent बनने का एक और सबसे बड़ा फाइदा ये है कि इसमें ticket बुक करने की कोई limit नहीं है महीने में आप चाहे जितनी मर्जी उतने ticket बुक कर सकते हैं इसके अलावा 15 मिनिट में तकार ticket बुक करने का भी option मिलता है कितनी होगी कमाई एक महीने में agent जितने चाहे उतने ticket बुक कर सकता है agents को हर booking पर एक commission मिलती है एक agent हर महीने लगभग 80,000 रुपे तक की regular income हासल कर सकता है अगर काम काम हुआ तम भी कम से कम 40 से 50,000 रुपे तक की कमाई की जा सकती है कितनी fees लगेगी अगर आप एक साल के लिए agent बरना चाहते हैं तो IRCTC को 3,999 रुपे की fees भरनी होगी जबकि दो साल के लिए ये charge 6,999 रुपे है और एक महीने में 300 से ज़्यादा टिकेट बुप करने पर एक टिकेट पर 5 रुपे की fees देनी होती है IRCTC के साथ मिलकर शुरू करें अपना खुदकार रेल टिकेट बुप करने का business अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करें और ऐसे और business आडियास के लिए हमें comment करके जरूर बताएं ओकी क्रेडिट, business ओकी है